अगर इरादे मजबूत हो और कुछ कर गुजरने का जजबा हो तो पत्थर से भी पानी निकाला जा सकता है कुछ ऐसे ही जजबे और इरादे को मजबूत कर रीवा के अकबर खार ने कोरोना काल में एक नया इतिहास रचा है अकबर खार ने प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के आत्म निर्भर भारत से प्रेरित होकर कोरोना काल में शून्य रुपए से सैक्रो किलो मीटर चलने वाली साइकल बाईक का निर्माद किया दरासल अक्बल खान द्वारा निर्मित साइकल बाईक पहले पांच रूपे के खर्च में 90 किलो मीटर चलती थी लेकिन अब इसे अपडेट कर सूने रूपे खर्च में 100 किलो मीटर चलने लाइक बना दिया गया है अपनी इस नई खोच को लेकर अक्बर खान ने बताया किवा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित होकर कोरोना काल में गरीब और असहाय लोगों के लिए अपने तरीके की अलग साइकल बाईक बनाई है साइकल को बाईक बना कर इध्यास रचने वाले अक्बर खान ने बाचीत के दोरान बताया है कि पहले तो इसमें पांच रुपए का खर्च भी आता था और बिजली से बैक्टरी चार्ज की जाती थी लेकिन उन्होंने सोचा की आधी तूफान और बारिश के समय पर इसे चार्ज करने में दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा इसके चलते उन्होंने एक ऐसी डिवाइस लगाई की जितनी बैक्टरी खर्च होती जाएगी उतने ही चार्ज होती जाएगी अकबर खान ने बताया कि उन्होंने यह आज की दौर में पेट्रोल डीजल के बहड़ हिदामों और गरीव बच्चों की परशानियों को देखते हुए बनाया है उन्होंने बताया कि उनका अंगला लच्छ दो सीटर कार बनाने का है जो सौर उर्जा से चलेगी अकबर खान ने बताया कि यह साइकल बाई के पूरी तरज से प्रदूसर्ण मुक्त है और अभी इसके निर्मान में लगभग 18,000 रुपे का खर्चाता है अगर सरकार उनकी मदद करे तो 7-8,000 रुपे में वह तयार हो सकती है अकबर खान द्वारा किये गए इस नए प्रयोक के चलते अब रीबा सही तविन दिवासियों में लोगों में काफी उत्सा है इसका खासियत इसकी यह कि जो हमारे गरीब बच्चे हैं किसी भी काश्चवी के हैं तो जो मोटर सागी लाज उनके माबाब नहीं खरी सकते गरीब तपका है पढ़ने का है कहीं जाना भी है इतनी महेंगाई में इतना लागडाउन में जो आज 90 रुपे पेट्रोले नहीं भरवा सकते भरवा हुब तो इसलिए मैंने इनको एक साइकल बनाई कि जिसमें जीरो मेंटनेंस होए कोई खर्चा नहों तो ऐसी चीज बनाई जाए कि हर आदमी हर कपका हर लोग इसको शड़ सकें और अपना सब काम कर सकें वैशाज ही कर सकें तब हम इसके बारे में साइकल बनाए